बहुत सारे पेरेंट्स बच्चों को 10th और 12th के बाद एकेडमी ज्वाइन करने के लिए अलाउ करते हैं। वो ये चाहते हैं कि हमारे बच्चे कम से कम 10th और 12th तक सिर्फ स्टडी करें और उसके आगे स्टडी के साथ वो क्रिकेट भी खेल सकते हैं। तो एक बार आप खुद यह सोच के देखें कि महज चार साल की उम्र में क्रिकेट START करने वाले प्लेयर्स के आगे सत्रह या अठारह साल की उम्र में क्रिकेट START करने वाले प्लेयर्स कहां से टक्कर देंगे। सीधी बात यही है कि अगर क्रिकेट खिलाना ही है तो अपने बच्चों को जल्द ही क्रिकेट एकेडमी ज्वाइन करवाएं। आपकी अगर एज ऑलरेडी 16, 17 या उससे ज़्यादा हो चुकी है तो आप किस तरीके से क्रिकेट में अपनी करियर बना सकते हो, अगर आपको जाना है तो आप अपनी एज कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं ताकि आपके लिए मैं वीडियो जल्द ही बना दूंगा। दोस्तों अगर वीडियो अच्छी लगी हो लाइक कर लीजिए और ऐसे और भी क्रिकेट से रिलेटेड इन्फॉर्मेटिव वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें।